Hello friends, welcome back to my channel Rekha ki rasoi. तो आज झमाझम बारिश हो रही है हमारे यहाँ और ऐसे में कुछ चटपटा ही खाने का मन होता है। तो आज मैं खाने में आलू की बहुत ही स्वादिष्ट पराठे, साथ ही सुपर टेस्टी khattimithichutney की रेसिपी शेयर करूँगी। तो आप सोच रहे होंगे कि आलू के पराठे में ऐसी क्या खास बात है। तो आज मैं जिस तरीके से आपको आलू के पराठे की रेसिपी बताऊँगी उस तरीके से आप बनाएँगे ना तो दो की जगह चार रोटियाँ बच्चे और बड़े खा जाएँगे। तो इस तरीके से आपने कभी भी नहीं बनाएँगे तो वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा, तभी आपको सारी रेसिपी समझ आएगी। साथ ही stuffing की ऐसी सीक्रेट बताऊंगी जिसे बनाकर आप पराठे का स्वाद चार गुना बढ़ा सकते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे दो प्याज लिए जिसे मैंने बारीक से चॉप कर लिया है। फ्रेंड्स, यदि आपको आज की हमारी ये रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और अभी तक हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो मैंने यहाँ पे प्याज को बारीक से कट कर लिया है, हरी मिर्च, धनिया की पत्ती, इन सबको मैंने बारीक से कट कर लिया है। साथ ही एक इंच अदरक का टुकड़ा जिसे मैं यहाँ पे ग्रेटर की मदद से ग्रेट कर ले रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने आलू के पराठे बनाने के लिए एक के जी आलू लिए हैं, जिसके छिलके को मैं इस तरीके से पहले हटा ले रही हूँ। आलू मैंने बॉईल करके ठंडी होने के लिए रख दी थी और आलू के पराठे बनाने के लिए हमारी आलू बिल्कुल ही तैयार है। अब यहाँ पे मैंने गैस पे एक कढ़ाई रखी है। सबसे पहले stuffing के लिए हम बनाएंगे एक मैजिक मसाला। तो यहाँ पे मैंने एक चम्मच साबुत जीरा, एक चम्मच हरी सौंफ, तीन लाल मिर्च और एक चम्मच साबुत धनिया डाल दिया है। अब इसे लो फ्लेम पे इसे हमें अच्छे से रोस्ट करना है जब तक इसे बहुत ही बढ़िया से खुशबू ना आने लगे। तो इस तरीके से जब आप ये मसाले बना करके stuffing बनाएंगे ना तो आपकी stuffing बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगी और आलू के पराठे का स्वाद चार गुना ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो ये देखिए हमारे मसाले भून चुके हैं। वापस से मैं यहाँ वही कढ़ाई में दो चम-, बड़ा चम्मच ऑयल ले रही हूँ, सरसों का ऑयल है। इसमें थोड़ी सी मैं हल्दी डाल दे रही हूँ, इससे तेल के छींटे नहीं उड़ते हैं। अब यहाँ पे जो मैंने अदरक को ग्रेट किया था उसे मैं सबसे पहले यहाँ पे ऐड कर दे रही हूँ। इसी के साथ यहाँ पे जो मैंने हरी मिर्च काट के रखी थी वो थोड़ी सी लाल हो चुकी है, तो उसे भी मैं यहाँ पे ऐड कर दे रही हूँ। और एक मिनट के लिए इसे अच्छे से रोस्ट करेंगे ताकि जो अदरक का कच्चापन है वो निकल जाए। इसी के साथ यहाँ पे मैं यहाँ पे बारीक कटे हुए प्याज को भी इसमें ऐड कर दे रही हूँ। और अब इन सारे मसालों को मैं अच्छे से भून लूँगी। तो जब तक हमारी प्याज अच्छे से भून नहीं जाती है तब तक यहाँ पे मैं एक तैयारी कर लेती हूँ। यहाँ पे जो मैंने मसाले के रोस्ट किया था ना, इसे खलबत्ते में डालकर इसे अच्छे से मैं कूट लूँगी। यदि आपके पास ये खलबत्ता नहीं है तो आप यहाँ पे मिक्सर ग्राइंडर में भी डालकर इसे पल्स मोड पर दरदरा सा पीस लीजिएगा। तो ये देखिए हमारे मसाले यहाँ पे दरदरी सी तैयार हो हो चुकी है। ये मैजिक मसाला डालने से ना बहुत ही बढ़िया सा फ्लेवर आता है। इस तरीके से आप मसाले ज़रूर से ट्राई, ट्राई कीजिएगा एक बार। अब यहाँ पे देखिए हमारी प्याज भून चुकी है। तो यहाँ पे जो मैंने आलू को छील करके रखा था ना, उसे मैंने मैश वगैरह कुछ भी नहीं किया, बस ऐसे ही मैं यहाँ पे साबुत आलू ही इसमें डाल दे रही हूँ।
अब यहाँ पे कलछी की मदद से मैं इसे चलाते हुए ही अच्छे से मैश कर लूँगी। तो बहुत ही इंस्टेंट तरीका है आलू के पराठे की stuffing बनाने की। अक्सर आलू के पराठे बनाने के लिए हम सोचते हैं कि बहुत ही ज़्यादा मेहनत है, बट मैं जिस तरीके से बता रही हूँ ना, इसमें कोई भी मेहनत नहीं है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। आप एक बार इस तरीके से बना करके ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। अब यहाँ पे मैं कुछ मसाले ऐड कर रही हूँ, जिसमें मैंने आधा चम्मच हल्दी का पाउडर, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड कर दिया है और इसे अच्छे से कर लेंगे मिक्स। तो ये देखिए, अब यहाँ पे जो मैंने मसाले को कूट करके रखा था ना, उसे मैं यहाँ पे ऐड कर दे रही हूँ। यहाँ पे हमारे मसाले थोड़ी सी ज़्यादा है तो मैंने थोड़ी सी बचा ली है, किसी नेक्स्ट रेसिपी में मैं इसे यूज़ कर लूँगी। तो यहाँ पे मैं यहाँ पे सारे मसालों को अच्छे से इसमें मिक्स कर दी हूँ। अब यहाँ पे मैं डालूँगी एक चम्मच कसूरी मेथी। इसे हाथों से क्रश करके डालें, इससे फ्लेवर और खुशबू बहुत ही बढ़िया जाता है। इसी के साथ यहाँ पे जो मैंने हरा धनिया काट करके रखा था उसे भी मैं ऐड कर दे रही हूँ। बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी फीलिंग बन करके तैयार हुई थी। और मैं आपको बता दूँ, जब आप इस तरीके से आलू की stuffing बनाएंगे ना, तो थोड़ी सी आलू की stuffing आप ज़्यादा ही बनाइएगा, क्योंकि बच्चे को बहुत ही ज़्यादा पसंद आती है। बच्चे तो ऐसे ही मांग मांग कर खा जाएंगे। तो हमारी आलू की फिलिंग में तैयार हो चुकी है। अब चलिए बनाते हैं khattimithichutney। तो यहाँ पे मैंने एक बड़ा चम्मच ऑयल लिया है कढ़ाई में। इसी के साथ मैं यहाँ पे चौथाई चम्मच पचफोरन ऐड कर रही हूँ। एक चम्मच मैं यहाँ पे ग्रेट किए हुए अदरक को डालूंगी। ये देखिए, यहाँ पे मैंने अदरक को ग्रेट कर लिया है और ये एक चम्मच है। तो इस तरीके से, और यहाँ पे दो सूखी लाल मिर्च मैंने ऐड कर दी है। अब इसे अच्छे से रोस्ट कर लेंगे एक मिनट के लिए। अदरक का हमें कच्चापन हटा देना है रोस्ट करके। अब यहाँ पे मैंने चटनी बनाने के लिए छः बड़े साइज़ के लाल टमाटर कट कर लिया है और इसे ऑयल में डालकर अच्छे से भूनेंगे। अभी यहाँ पे हमें कोई भी कुछ भी यूज़ नहीं करना, बस यहाँ पे मैं नमक ऐड कर रही हूँ ताकि नमक के साथ हमारी टमाटर अच्छे से भून जाए और गल जाए अच्छे से। तो आप टमाटर के साथ नमक ज़रूर से ऐड कर दीजिएगा। और यहाँ पे अब मैं बहुत ही इसे स्वादिष्ट बनाने के लिए मैं डाल रही हूँ फ्रेश इमली। तो इसे मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है। अभी बरसात का सीज़न है तो जब भी आप इमली वगैरह यूज़ करें तो इसे अच्छे से चेक करके ही डालिएगा, क्योंकि इसमें कीड़े वगैरह भी होते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैंने अब टमाटर को अच्छे से भून लिया है और ये बहुत अच्छे से यहाँ पे गल भी चुकी है। तो मैं यहाँ पे ले रही हूँ तीन चम्मच चीनी। आप चीनी की जगह यहाँ पे गुड़ का भी यूज़ कर सकते हैं, बट मुझे चीनी वाली ये चटनी बहुत ही ज़्यादा पसंद आती है तो मैंने यहाँ पे चीनी ऐड कर दी है। अब चीनी डालते के साथ ही हमारी चटनी का जो कलर है ना बिल्कुल ही अच्छे से चेंज हो जाएगा, बहुत ही बढ़िया इसका फ्लेवर आ जाएगा। तो ये देखिए हमारी चटनी बन करके तैयार हो चुकी है, इसे मैं निकाल लेती हूँ। अब यहाँ पे देखिए मैंने आलू के पराठे बनाने के लिए आटे को आधे घंटे पहले ही मैंने गूँथ करके लगा रख दिया था। इससे आटे बहुत बढ़िया से फूल जाते हैं और रोटियाँ बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बनती है।
तो फ्रेंड्स, जब भी आप आलू के पराठे बनाएं तो सबसे पहले आप आटे को ही गूँथ करके ढक करके रख दीजिएगा, इससे पराठे बहुत ही बढ़िया बनते हैं। तो ये देखिए, मैं यहाँ पे मैंने थोड़े से सूखा आटा रख लिया है और ये हमारी आलू की बहुत ही टेस्टी सी stuffing बन करके तैयार है। तो चलिए अब इसकी इंस्टेंट पराठे मैं बना लेती हूँ। अब यहाँ पे मैं एक बॉल इस तरीके से ले रही हूँ। तो नॉर्मल रोटियाँ बनाने के लिए जितनी बड़ी मैं डो लेती हूँ उसकी डबल मैंने यहाँ पे ली है, क्योंकि आलू के पराठे मुझे थोड़े से मोटे ही अच्छे लगते हैं। और इसे सूखे आटे में डस्ट करके इस तरीके से एक कटोरी का शेप मैं इसे दे रही हूँ। तो इस तरीके से दोनों हाथों से इसे इस तरीके से फैला लेना है। और अब मैं डालूँगी इसमें आलू की stuffing. तो आलू की stuffing मैं यहाँ पे पूरे भर भर कर डालूँगी, क्योंकि आलू के पराठे में यदि आलू की फीलिंग ही कम हो तो आलू के पराठे का मज़ा बेकार है। तो इस तरीके से मैंने दबा दबा कर इसमें ढेर सारी आलू की stuffing डाल दी है और इसे अच्छे से कर देंगे कवर। तो बहुत ही बढ़िया से यहाँ पे हमें इसे कवर करना है, कोई भी क्रैक्स इसमें नहीं होने चाहिए, तभी आपकी रोटियाँ बिल्कुल भी ना ही फटेगी ना टूटेगी और बढ़िया से फूली फूली आपकी आलू के पराठे बन करके तैयार होंगे। तो इस तरीके से मैंने यहाँ पे एक बना ली है, मैं आपको एक और बना करके दिखा रही हूँ। जब भी आपको बारिश के मौसम में कुछ चटपटा खाने का मन हो ना, तो आप खाने में इस तरीके से आलू के पराठे, tamatar की khattimithichutney बना करके तैयार कर लीजिएगा। ये लोगों को बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। तो इसमें भी मैं पूरा भर भर कर stuffing को डाल रही हूँ। आलू के पराठे में आप आलू कम नहीं डालिएगा, वरना आपके पराठे अच्छे नहीं लगेंगे। तो इस तरीके से इसे बढ़िया से इसे कवर कर लेना है। तो ये देखिए हमारी दूसरी डो भी बन करके तैयार हो चुकी है। तो अब चलिए फटाफट से इसे बेल लेती हूँ। सबसे पहले थोड़ा सा सूखा आटा मैं इस पर डस्ट करूँगी और इसे बिल्कुल भी दबाते हुए इसे हमें नहीं बेलना है, बिल्कुल ही हल्के हाथों से बेलना है, वरना ज़्यादा ज़ोर से जब आप इसे बेलेंगे ना तो आलू इसकी फट करके बाहर आ जाएगी।
तो अब देखिए हमारी रोटी अच्छे से बेल चुकी है। तो मैंने तवे पर एक चम्मच तेल डाला और इस पे हम अपनी बेली हुई रोटी को डाल देंगे और इसे चारों साइड से लो टू मीडियम फ्लेम पे अच्छे से सेकने देंगे। पहले एक साइड में इसे अच्छे से सेक लेती हूँ।
अब इसे पलटकर दूसरे साइड से भी ऑयल देते हुए अच्छे से सेक लेंगे। तो ये हमारे गर्मा गर्म आलू के पराठे अच्छे से सेक चुके हैं, बहुत ही सॉफ्ट, बहुत ही यमी बनी हमारे पराठे। अब इसी तरीके से ऑयल लगाते हुए मैं अपने दूसरे पराठे को भी उलट कर पलट कर अच्छे से सेकते हुए इसे भी मैं अच्छे से सेक लेती हूँ ताकि रोटी कहीं से कच्ची ना रहे।
तो ये देखिए हमारे दूसरे भी पराठे सेक करके तैयार हो चुके हैं। तो चलिए अब मैं गर्मा गर्म आलू के पराठे और टमाटर की khattimithichutney के साथ आज की हमारी बहुत ही यम्मी सी लंच की थाली मैं तैयार कर लेती हूँ। तो चलिए अब मैं हमारे लंच को रेडी करती हूँ। तो यहाँ पे मैंने आलू के पराठे लिए हैं और आलू की बहुत ही टेस्टी सी मैंने दम आलू बनाए हैं। तो इसकी रेसिपी मैं कल आपको शेयर करूँगी। और यहाँ पे tamatar ki khattimithichutney के साथ और तीखी वाली मिर्च की अचार के साथ मैंने यहाँ पे लंच को सर्व किया है। तो इस khattimithichutney की रेसिपी मैं आपको अलग से डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका भी लिंक डाल दूँगी। और यहाँ पे जो मैंने मिर्च का तीखा वाला अचार लिया है, इसकी भी रे-, रेसिपी की लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी। तो फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूँ, आज की हमारी थाली बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनी थी। इस तरीके से एक बार आलू के पराठे और चटनी के साथ आप भी इस रेसिपी को बना करके ट्राई कीजिएगा। यदि वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करें।